हेलो फ्रेंट्स आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपी के यूट्यूब चैनल में मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्तोंगे इसी उमीद और आशा के साथ मैं आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूं फ्रेंट्स और सुभा के अभी दस बजे हैं मैं अपने टेरेस पे आई हूं और आज मैं आपसे शेयर करूंगी सर्दियों के ऐसे पांच पौदे दोस्तों जो की आपको गुच्छों में फ्लावर देंगे और जो है उनकी जो फ्लावरिंग होती है वह काफी लंबे समय तक बनी रहती है और अगर आप चाहते हैं कि आपका गार्डन करी दीजिएगा दोस्तों तो चलिए रूस्तों देखते हैं से कौन-कौन से पौदे हैं तो सबसे पहले मैं नाम लोगी यह है इसमें प्लावर राते हैं और यह कटिंग से यह बहुत ही असानी से लग भी जाता है और यह कई सालों से मेरे गार्डन में इसी तरह है मैंने क यह चोटा सा डबा है पेंट का इसमें दो प्लांट लगे वह हैं मैकिसम प्रिटोनिया और यह क्लांचो का और यह भी वेस्ट मेटीरियल के उपर लगाय वह हैं और इनके जो फूल होते हैं यह सभी प्लांट मने कटिंग लगाए हैं और इनके फूल होते हैं वो इनमें गुच्छों में फ्लावर आते हैं और जो है काफी लंबे समय तक इनके फ्लावर बने रहते हैं यह एक बहुत हाड़ी प्लांट है बस इससे ओवर वाटरिंग आपको नहीं करनी है दोस्तों और वाटरिंग से यह प्लांट आपका मर देखिए मैंने छोटे छोटे इनको वेस्ट कंटेनरों में लगाया हुआ है और यह देखिए बहुत अच्छे से प्लांट सभी प्लांट चल रहे हैं बाल्टी मेरी तूट गई थी और यह ग्रो बैग है जो कि हम जब प्लांट लेके आते हैं नर्सरी ते उसमें मिलता है उस इनके फ्लांट बहुत खुबसूरत होते हैं जैसे कि गैंदा के फूल होते हैं और इनमें जो है गुच्छों में फ्लावर आते हैं दोस्तों आप डेखिए हर ब्रांच में आपको यह इनके पौदे दी फ्लावर दिखाई देंगे और यह बहुत हाड़ी प्लांट भी है दोस्तों यह पौदा आप जरूर लाए नरसरी से इनके फ्लावर होते हैं बेहत खुबसूरत होते हैं और इनकी कीमत भी जो अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो 20 से 25 उपे इनकी कीमत होती है दोस्तों तो यह प्लांट आप जरूर लगाए अपने गार्डन में अगला पौदा दोस्तों यह सभी का फेवर्ट प्लांट है प्रिटोनिया और आप देखें प्रिटोनिया के फ्लावर कुछ इस तरीके से होते हैं इनमें भी गुच्छों में फ्लावर आते हैं दोस्तों जो पौट होता है वह फूलों से भर जाता है हर ब्रांच में इसमें फ्ला तोस्तों तीसरा पौधा वो सभी का बहुती फेवरिट प्लांट है और ये आपसे पहले मैं आपको पनी मेती दिखा रही हूँ ये रेखिए ये गुल्दावदी है दोस्तों और गुल्दावदी भी जो है कटिंग से बहुती असानी से लग जाता है नर्शरी में जो है ये बहुती असानी से मिल भी जाता है इसकी कीमत भी वही 20 से 25 रुपे या 30 रुपे 40 रुपे होती है बहुत अधिक महंगा ये प्लांट आपको नहीं मिलेगा ये भी आप किसी भी प्रकार के पॉट में लगा सकते हैं ये मैंने देखिए वेस्ट कंटेनर में लगाए हैं जो क इनमें गुच्छों में फलावर आते हैं दोस्तों तो ये पौदह आप जरूर लगाएं ये बहुत ही बेस्ट प्लांट है सर्दियों का दोस्तों ये है सबसे आखरी पौदा साल्विया का साल्विया में आप देखे कितने सुन्दर फ्लावर आ रहे हैं दोस्तों इसके जो फ्लावर होते हैं ये इसी प्रकार गुच्छों में इनमें फ्लावर आते हैं दोस्तों तो ये प्लांट भी आप अपने गार्डन में सी पॉदी और ऐगलकों कहते हैं और सबसे उजय में पमge Ilona को चलिएघा बैंकि आप चलिएколना की शरी झीमोर आप इने वंदें के लिए और ना प्रlचों प्लाब चलिए हैं उन्हें धाया अपस्जों में प्लाबच क्राें आप लिक्विड फटिलाइजर भी देते रहिए इनको तो यह बहुत अच्छे से ग्रो करेंगे और बहुत अच्छी फ्लावरिंग आपको पूरी सर्दी बर देंगे तो यह थी दोस्तों आज की जानकारी और जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वाई फ्रेंड्स, हैपी गार्ड नहीं, फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया